बरोदा शहर में परियावरण सुरक्षा और नो प्लास्टिक यूज के तहट दो यूवा उन्हें एक स्टार्टप की शुरुवात की है री यूनियन टेबल के तहट फास फूड की इस स्टार्टप में फास फूड को मिट्टी के बरतन में परोसा जा रहा है यानि कि इसके जरीए वोकल फोर लोकल जो मिट्टी के कारीगर है उन्हें एक आमदनी दी जा रही है बरोदा में परियावरण सुरक्षा और नो प्लास्टिक यूज के उद्देश के तहट दो यूवा उन्हें स्टार्टप शुरू किया है रियूनियन टेबल के तहट दुरू पांजोरो लिया और करण मनसुखा ने फास फूर का स्टार्टप शुरू किया है जिसमें मिट्टी से बने कुल्ड़ में पिज़ा समयत विभिन फास फूर का स्वाद बरोदा वासी को दिया जा रहा है मिट्टी के कुल्ड़ के उपयोग के साथ दुरू और करण ने जो मिट्टी का काम करने वाले गरीब कलाकार है उन्हें रोजगारी देने का प्रयास किया है वोकल फोर लोकल के तहट भारत और खास करके बड़ोदा के मिट्टी के काम करने वारे कारीगरों के लिए आमदनी का जरीया बना है री यूनियन टैबल जिसकी शुरुवात बड़ोदा के भारतिय जन्ता पार्टी के अध्यक्स डॉक्टर विजई शास्त्री नयन कुमार जोशी ने करवाई थी दुरूपान जोरोलिया और करन मनसुखा री यूनियन को फैंचाइजी मोडेल के तहद पूरे देश में इस प्रयास को पहुचाना चाते हैं अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ असान बी आरजी न्यूज आपके मोबाइल स्क्रीन पर आज ही बी आरजी न्यूज की मोबाइल एप गूगल प्ले स्टोर और एप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुडे रहें